नमस्कार, मैं सुरेश कुमार। हमारी बहुत सारी anganwadi वर्कर्स पूछ रही हैं कि जो न्यू वर्जन है Poshan Tracker का 18.0, उसमें कुछ एक केसेस में ऐसा है कि जो take home ration है वो शो नहीं कर रहा है। मतलब कि उन्होंने अपलोड तो किया है लेकिन जो Poshan Tracker है उसके डैशबोर्ड पे शो नहीं कर रहा है। तो उसके लिए हम डैशबोर्ड पे ही चलते हैं। ये देखते हैं हम कि सबसे ऊपर anganwadi सेंटर ओपन आ रहा है, उसके बाद attendance mark, morning snacks, hot cooked meal, activity completed. उसके बाद होम विजिट आ रहा है जहाँ भी विजिट कंप्लीटेड फाइव, विजिट ड्यू ज़ीरो है। उसके बाद है एक्शन सेंटर, रजिस्टर्ड बेनिफिशरी है, वेरीफाई आधार है। फिर आता है ग्रोथ मॉनिटरिंग, जी मेज़रमेंट टेकन, जैसे यहाँ पे ट्वेंटी वन बेनिफिशरी का मेज़रमेंट किया है, हाइट एंड वेट लिया है, पेंडिंग ज़ीरो है। उसके बाद आ रहा है take home ration T H R. तो यहाँ पे अगर हम देखते हैं तो जहाँ लिखा है T H R given zero और पेंडिंग भी ज़ीरो है, ये तो पॉसिबल नहीं हो सकता है। यही प्रॉब्लम बहुत सारी anganwadi वर्कर्स को उनके जो Poshan Tracker का होम स्क्रीन है, उसका डैश डैशबोर्ड है, उस पर आ रहा है। तो इसके लिए जब हम टी एच आर पे क्लिक करते हैं तो हम देखते हैं ऊपर आ रहा है T H R data not available. तो लेट गेट स्टार्टेड, तो that means यहाँ पे प्रॉब्लम है। फिर अगर हम पेंडिंग पे जाते हैं उसमें भी ऊपर error आ रहा है T H R data not available, नीचे लेकिन नीचे लिखता है well done, you do not have any T H R pending pending. उसके बाद हम दोबारा से वापस आ जाते हैं। अब हम देखेंगे कि इसका जो मेन काज है वो क्या है। इसका यही काज है कि कुछ एक केसेस में जो है वो error show हो रहा है, उसमें बग है, जी Poshan Tracker की प्रॉब्लम है, इसमें anganwadi वर्कर की कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो अब हम देखेंगे कि क्या यहाँ पे टी एच आर गिवन जो ज़ीरो आ रहा है वो कितना सच में anganwadi वर्कर ने अपलोड कर लिया है या नहीं किया है। तो उसके लिए हम जाएंगे सबसे नीचे। सबसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको नीचे जो होम वगैरह नहीं दिख रहा है आप क्या करें कि फुल स्क्रीन कर लें। तो नीचे सबसे पहले होम आता है, उसके बाद बेनिफिशरीज़ है, तो हम बेनिफिशरीज़ पे क्लिक करते हैं। तो यहाँ पे pregnant ladies, lactating mothers, children from zero to six months, six months to three year. तो आपको पता ही है कि प्रेग्नेंट लेडीज़ हैं, लैक्टेटिंग मदर्स हैं या children from six months to three years हैं, इनको हम take home ration T H R देते हैं।
तो हम प्रेग्नेंट वुमेन का जहाँ क्लिक करते हैं, जहाँ पे सबसे पहले आ रही है सरिता अरानी। तो इसके आगे जो तीन डॉट्स हैं इस पे हम जब क्लिक करते हैं तो सबसे ऊपर आता है अपडेट प्रोफाइल, फिर माइग्रेट टू लैक्टेटिंग मदर्स, फिर है add growth and nutritional detail. तो हम क्लिक करेंगे add growth and nutritional details पे। जब हम यहाँ क्लिक करते हैं तो न्यू जो फोल्डर खुलता है वहाँ आ रहा है हेल्थ ट्रैकिंग, फिर आ रहा है न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट्स और फिर न्यूट्रिशनल इंटरवेंशंस। तो हम जहाँ न्यूट्रिशनल इंटरवेंशन पे ही क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आ रहा है take home ration, number of days for which take home ration has been provided, जो 25 है, 25 है। दैट मीन्स यहाँ पे जो सरिता रानी का जो take home ration है वो भरा हुआ है। इसी प्रकार अगर आपने देखना है तो आप सभी का एक एक करके बेनिफिशरी का चेक करते हैं, आ, कर सकते हैं। तो हम दो मिनट के लिए six months to three year children जहाँ आते हैं, जहां हम सबसे पहले है अंशुमन ठाकुर है, इसके आगे जो थ्री डॉट्स है जहां क्लिक करते हैं सबसे ऊपर है अपडेट प्रोफाइल, फिर add growth and nutritional detail. तो यहाँ पे हम add growth and nutritional detail पे क्लिक करेंगे। सबसे ऊपर आता है न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट्स, फिर है न्यूट्रिशनल इंटरवेंशन। तो हम न्यूट्रिशनल इंटरवेंशन पे जब क्लिक करते हैं तो यहाँ पे फर्स्ट ऑफ ऑल आता है is the child on solid food, yes. फिर उसके बाद take home ration T H R, number of days for which T H R has been provided, ये 25 डेज जो कि दिसंबर में प्रोवाइड किया गया था। दैट मीन्स यहाँ जो अंशुमन ठाकुर है इसका भी T H T H R जो है जो भरा हुआ है। तो हमारी anganwadi वर्कर जो हैं वो एक एक करके, जैसे ऐसे अरमान अली, अवनी शर्मा जी करके एक एक करके देख सकते हैं, इससे कंफर्म कर सकते हैं कि क्या कोई बेनिफिशरी है, कोई पेंडिंग वगैरह तो नहीं रह गया है, क्या उन्होंने अपडेट किया है। तो अगर उन्होंने अपडेट जो डाटा है जी अपलोड कर दिया है तो उनमें उन्हें फ़िक्र करने की कोई ज़रूरत नहीं है, चाहे वो होम स्क्रीन पे जो शो हो भी रहा है या ना भी शो हो रहा है तो उसका कोई इशू नहीं है। हाँ, नेक्स्ट मंथ में आप ज़रूर कर लें, जब फेब्रुअरी आएगा उसमें जो जनवरी मंथ में जितने डे take home ration दिया होगा वो फेब्रुअरी फर्स्ट सेकंड या फाइव तक आपने टी एच आर एक एक बेनिफिशरी को जो कि एलिजिबल बेनिफिशरी हैं उनको वहाँ पे अपडेट कर देना है। तो आज के लिए इतना ही था, धन्यवाद।